हलो दोस्तों आज मैं Self Defense हत्यार लेके आया हूँ यह मैंने Flip Cut से मंगाया है आप भी मंगा सकते हो तो Flip Cut से किस परकार से मंगाना है आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है उससे मंगा लेना है लेकिन उससे पहले आपको इसको पूरा वीडियो देखना क्योंकि इसके अंदर क्य क्या मैं पूरी जानकरी देने वाला हूँ कि यह कैसा आता है किस परकार से यह वरक करता है सब कुछ बताने वाला हूँ तो यह कुछ इस परकार से पेक किया वाया है तो मैं इसे बाहर निकाल लेता हूँ यह देख सकते हो इसे मैं बाहर निकाल लेता हूँ और इसके अंद और इसका किस परकार से यूज़ किया जाता है यह सेल्फ डिफेंज के तोर पे आप हर खाई पे रख सकते हो और इसे अपने आतम रक्षा के लिए यूज़ कर सकते हो यह कुछ इस डिजाइन में आता है और इसे अपन हाथ में रख सकते है यह जे पोकेट वगेरा में अपन और अब अब इसको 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 इसे अबहां में धालके आप आगए तकि पिशी भी दुस्मन पे हमला सकते एगो इसके दुस्मन पेश्ची भी बी सर अगेरा पे नहीं देना चाहिए तह्यगी उसको गहरी चौटा सकती है सीने पे वगरा नहीं बिल्कुल ये पीट पे वार करने के लिए आता है पीट हाथ या पेर पे वार कर सकते हैं इसका जिसे अपने खुद की सेप्टी के लिए बिल्कुल भी कभी भी गलत तरीके से इसका यूज बिल्कुल भी ना करें क्योंकि इसमें इस्टिल बोल लगी यह इसमें इसी कारण से वजन बहुत ज्यादा आता है यह ऐसे हाथ में पकड़ते हैं तो आपने को पता चलता है कि इसमें बहुत ज्यादा वजन है तो अगर इसे मंगाना चाहो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे हुई है उससे भी मंगा सकते हो यह बाद में इस्टिल वीडियो में तब तक के लिए पारवाय दोस्तों